दोस्तों, कई दिनों से मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर labour card पे एक वीडियो बनाइए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा कि कैसे आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपना Shramik card, जो labour card होता है, वो बना पाएंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही जानकारी भरी वीडियो के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो labour card को बनाने के लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। जैसे ही आप आएंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा और बहुत दिनों से इसकी वेबसाइट बंद कर दी गई, लेकिन एक बार फिर से इस वेबसाइट को चालू किया गया है। ये देखिए, आप जब पहली बार इस वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ पे देखिए ऊपर ही नोट में लिखा हुआ है, श्रमिक पंजीकरण, नवीनीकरण और योजनाओं के लिए आवेदन प्रक्रिया बोर्ड द्वारा पुनः शुरू कर दी गई है। और भी यहाँ पे सारी डिटेल दी गई हैं, आप पढ़ लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको श्रमिक का ऑप्शन दिख रहा है, आप इसी श्रमिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। देन यहाँ पे देखिए आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, श्रमिक पंजीकरण एवं संशोधन और उसके बाद नवीनीकरण की स्थिति, श्रमिक सर्टिफिकेट और भी यहाँ पे डिटेल दी गई हैं। तो हमको एक नया labour card बनाना है, उसके लिए हमको यहाँ पे श्रमिक पंजीयन और संशोधन इसी पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इस पे क्लिक कर देते हैं। ये देखिए, उसके बाद हमारे सामने ये पेज ओपन हुआ है। यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा है श्रमिक पंजीयन का आवेदन। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे आप अपना आधार संख्या डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना मंडल चुनेंगे, जो भी आपका मंडल लगता हो। यहाँ से जैसे हमारा अयोध्या लगता है तो हम अयोध्या यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप अपना जनपद चुनेंगे, जो भी आपका ज़िला हो वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। देन यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर डालेंगे। देन उसके बाद ये कैप्चा कोड आपको जोड़ के डालना है। ये देखिए बीस प्लस तेईस लिखा है, इसको जोड़ के जो भी आए यहाँ पे डाल के उसके बाद यहाँ पे आवेदन करें, इसी पे आपको क्लिक कर देना है। ये देखिए जैसे हमने क्लिक किया है, यहाँ ऊपर भी लिखा हुआ आ गया है ओटीपी भेज दी गई है। जो भी हमने मोबाइल नंबर डाला था उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेज दी गई है। वो ओटीपी को हम यहाँ डालेंगे, उसके बाद प्रमाणित करें, इसी पे क्लिक कर देंगे। देखिए जैसे हमने क्लिक किया है, हमारे आधार से जुड़े मोबाइल नंबर पे फिर से एक ओटीपी भेजी गई है। अब वो ओटीपी को हमको यहाँ पे डालना है। ये देखिए हमने ओटीपी डाल दी है। अब फिर से हम प्रमाणित करें पे जैसे क्लिक किए हैं, यहाँ पे देखिए हमारे आधार से सारी डिटेल फैच होके आ चुकी है, फ़ोटो वगैरह सब कुछ है। और फिर हम यहाँ घोषणा पे क्लिक करेंगे चेक बॉक्स पे, देन उसके बाद आधार सत्यापन पे हम यहाँ नीचे क्लिक कर देंगे। देखिए जैसे हमने क्लिक किया है, ऊपर लिख के आ चुका है आधार वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ पे देखिए जो चीज़ यहाँ पे फिलअप नहीं है उसे हमें मैनुअली यहाँ पे फिल कर देना है। तो यहाँ पे देखिए जिसमें स्टार मार्क लगे हैं उसमें आपको मैंडेटरी भरना ही पड़ेगा, नहीं तो आपका फॉर्म आगे नहीं बढ़ेगा। यहाँ पे जैसे देखिए आपको अपनी माता का नाम डालना है अंग्रेजी में, उसके बाद यहाँ पे हिंदी में आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो आप यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लीजिएगा। देन उसके बाद यहाँ पे आपको अपना कार्य सेलेक्ट करना है कि आप कौन सा कार्य करते हैं। ये देखिए जैसे हमने इस पर क्लिक किया है, यहाँ पे जितने भी कार्य हैं सबके यहाँ पे लिस्ट आ चुकी है। जो भी आप कार्य करते हो, जो भी काम करते हो उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है इसमें से। उसके बाद यहाँ पे वैवाहिक स्थिति आपको सेलेक्ट करना है। देन उसके बाद यहाँ पे अपनी आपको जात सेलेक्ट करनी है।
और दोस्तों अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी अगर चाहें तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नियोजक का मोबाइल नंबर, इसे भी आप चाहें तो डाल दें, नहीं तो आप छोड़ सकते हैं ये सब। लेकिन उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा है गत बारह माह में निर्माण कार्य दिवस की संख्या, मतलब कि आपने कितने दिन काम किया है, तो कम से कम आपको यहाँ पे नब्बे दिन डालना है। इससे ज़्यादा आप डालिएगा, इससे कम मत डालिएगा। नब्बे दिन या सौ दिन, एक सौ बीस दिन, जितना भी हो आप डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा है यदि श्रमिक मनरेगा में कार्यरत है तो टिक करें। अगर आप मनरेगा में भी काम करते हैं तो आप यहाँ टिक कर दीजिएगा, नहीं तो आप इसको छोड़ के आगे यहाँ पे आप शैक्षिक योग्यता पे क्लिक करके अपनी शैक्षिक योग्यता यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। तो आपकी जो शैक्षिक योग्यता हो, जहाँ तक आपने पढ़ाई की है, यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए कक्षा एक से लेके स्नातक तक है। उसके बाद हम यहाँ पे सेव डिटेल एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे हमको अपना पूरा एड्रेस डालना है, तो हम यहाँ पे अपनी तहसील सेलेक्ट करेंगे। जो भी आपकी तहसील हो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद अपना गाँव या वार्ड यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे, पिन कोड सेलेक्ट करेंगे, अपना पोस्ट सेलेक्ट करेंगे, ये सारी चीज़ें आप सेलेक्ट कर लेंगे अपने हिसाब से। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा है आवेदक का स्थायी पता। अगर आपका दोनों पता सेम है तो आप यहाँ चेक बॉक्स पे क्लिक कर देंगे तो ऑटोमेटिक दोनों यहाँ पे पता हो जाएगा सेम टू सेम। ये देखिए हमने अपना पूरा एड्रेस डाल लिया है। अब यहाँ पे हम सेव डिटेल एंड नेक्स्ट पे हम क्लिक कर देंगे। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। देखिए जैसे हमने क्लिक किया है डाटा सेव सक्सेसफुली दिखा दिया, हम ओके करेंगे। यहाँ पे देखिए ऊपर ऑप्शन है विदेश में भी काम करने हेतु। यहाँ पे देखिए अगर आप विदेश में काम करने के इच्छुक हैं तो हाँ पे क्लिक करिएगा, नहीं तो नहीं पे रहने दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए नीचे लिखा है क्या नॉमिनी भी श्रम विभाग में कार्यरत है, मतलब कि जिसको भी आप नॉमिनी बना रहे हैं तो उसका भी अगर labour card बना है तो यहाँ पे आप टिक करेंगे और उसकी डिटेल यहाँ पे डालेंगे। अगर नहीं बना है तो इसको छोड़ देंगे। देन यहाँ पे नॉमिनी का नाम डालेंगे, नॉमिनी का नाम अंग्रेजी में, उसके बाद यहाँ पे हिंदी में। उसके बाद यहाँ अपना संबंध आप चुनेंगे कि आपके वो क्या लगते हैं। देन यहाँ पे आपको पूरा डिटेल डाल देना है। ये देखिए हमने नॉमिनी की सारी डिटेल डाल दी है। उसके बाद हम सेव डिटेल एंड नेक्स्ट पे हम क्लिक कर दिए हैं। देखिए जैसे हमने क्लिक किया है नॉमिनी की भी डिटेल भी यहाँ पे सेव हो चुकी है। देन आपको यहाँ पर अपने बैंक डिटेल देनी है। तो चलिए हम बैंक की डिटेल डाल देते हैं। ये देखिए हमने बैंक की सारी डिटेल डाल दी है। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्व प्रमाणित घोषणा पत्र है, इसे हम स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे नीचे आपको डॉक्यूमेंट अपने अपलोड करने हैं। जो भी डॉक्यूमेंट है यहाँ पे आपको अपलोड करने हैं। सबसे पहले आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्व प्रमाणित आधार कार्ड की फ़ोटो कॉपी यहाँ पे अपलोड करना है। उसके बाद स्व प्रमाणित बैंक पासबुक की फ़ोटो कॉपी अपलोड करना है। स्व प्रमाणित मतलब कि जैसे कि आपकी जो भी आधार कार्ड की फ़ोटो कॉपी है, बैंक पासबुक की फ़ोटो कॉपी है, उसके नीचे आप अपने साइन करके अपलोड करिए। कहने का मतलब ये है स्व प्रमाणित का। तो ये सारी चीज़ आप अपलोड करेंगे। उसके बाद स्व प्रमाणित घोषणा पत्र भी अपलोड करना है। यहाँ पे देखिए नीले कलर में डाउनलोड करें लिखा हुआ है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो डाउनलोड हो जाएगा आपका स्व प्रमाणित घोषणा पत्र, उसे आप भर के यहाँ पे अपलोड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए नियोजन प्रमाण पत्र की प्रतिलिपि अपलोड करें, मतलब कि जहाँ भी आप काम करते थे उसका प्रमाण पत्र यहाँ पे अपलोड करना है। और यहाँ देखिए नोट में लिखा हुआ है कि जो फाइल की साइज होनी चाहिए, मतलब कि जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे उसका साइज़ सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और फाइल की टाइप होनी चाहिए, मतलब जे में होना चाहिए या तो जेपीईजी या पीएनजी, यही तीनों में से किसी एक का होना चाहिए, तभी यहाँ पे अपलोड होगा। तो चलिए मैं अपने एक एक डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, हमने अपनी फ़ोटो अपलोड कर दी है। अब हम यहाँ पे अपना आधार कार्ड जहाँ भी हमने रखा है इसको अपलोड कर देंगे। देन उसके बाद यहाँ पे हम स्वप्रमाणित अपना बैंक पासबुक अपलोड करेंगे। उसके बाद स्वप्रमाणित घोषणा पत्र, फिर नियोजन प्रमाण पत्र, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे एक एक करके अपलोड कर देते हैं। देखिए जैसे हमने अपने सारे डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं, उसके बाद यहाँ पे देखिए लास्ट ऑप्शन बचा है पेमेंट करने का। यहाँ पे देखिए पंजीयन शुल्क का विवरण आया है। पंजीयन शुल्क बीस रुपये है। उसके बाद नवीनीकरण का शुल्क बीस रुपये है। देन आप अगर एक साल का करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे आपको चालीस रुपये देने होंगे। अगर दो साल का करना है तो बीस रुपये और ऐड होगा। तीन साल का करना है तो बीस रुपये और देने पड़ेंगे। तो इनमें से जितने भी वर्ष को करना है आप सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ घोषणा पे टिक करेंगे और यहाँ पे फाइनल सेव कर देंगे। देखिए यहाँ पे पॉपअप भी आ चुका है। देखिए जैसे हमने फाइनल पे क्लिक किया है, यहाँ पे देखिए नीचे हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर आ चुका है, आवेदन संख्या आ चुकी है। अब हम यहाँ भुगतान करें पे क्लिक करेंगे। ये देखिए हम पेमेंट गेटवे पे रीडायरेक्ट हो चुके हैं। अब आप जिस भी माध्यम से पेमेंट करना चाहें आप पेमेंट कर सकते हैं, चाहे नेट बैंकिंग से, चाहे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से या क्यूआर कोड से। तो सबसे आसान है क्यूआर कोड से, तो हम क्यूआर पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे भीम यूपीआई सेलेक्ट किए हैं। अब यहाँ पे हम मेक पेमेंट फॉर चालीस, इस पर हम क्लिक कर देंगे। देखिए जैसे हमने इस पर क्लिक किया है, अब हमारे सामने हमारा क्यूआर कोड आ जाएगा, उसको हम अपने मोबाइल से स्कैन करके अपना पेमेंट कर देंगे। देखिए जैसे हमने पेमेंट किया है, यहाँ पे थैंक यू लिख के आ गया है और यहाँ पे ट्रांजैक्शन की सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाएंगी। तो इसे आप प्रिंट करके रख भी सकते हैं। अब दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको वेट करना है। हफ्ते से दस दिन के अंदर आपका labour card बन जाएगा और आप ऑनलाइन ही इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। इस पर मैंने पहले भी वीडियो बनाया है कि कैसे आप अपने labour card को डाउनलोड करेंगे, वहाँ से आप देख के कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ-साथ अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा।